जैसा कि आपको तो पता ही होगा ये थंबनेल देख के कि ये वीडियो मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया था और मैंने बताया था कि आपको सटीक जानकारी दूंगा सभी का मार्क्स लेके। तो जितने भी कैंडिडेट ने अपना मार्क्स शेयर किया है अच्छी बात है, और इसी को हम आज कटअप जो है क्लियर करने वाले हैं। जैसे कि बोला था एक तारीख को, तो और कैंडिडेट मार्क्स अपना शेयर नहीं करना चाह रहे हैं, तो बस आज ही हम जो है कटअप का रेंज बना दे रहे हैं। ये एक तारीख को भी देख लीजिएगा, आज भी देख लीजिएगा, है ना। आज है इकतीस तारीख और सभी ने अपना कल तक जो है क्वेश्चन रेज कर दिए होंगे। हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर डाउन होगा मार्क्स, लेकिन आज एकदम पूरी फाइनलाइज करके एकदम एनालिसिस के साथ ये वीडियो में आपको कटअप क्लियर करूंगा कि कितना जो है कटअप इस बार जाने वाला है, किसको कौन सा कॉलेज मिलेगा या नहीं। अब आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा ये वीडियो देखने के बाद। तो देखिए सभी पूरा वीडियो देखिएगा, वरना कुछ नहीं समझ में आएगा, और नहीं समझ में आएगा फिर वही बात अगर कमेंट में पूछिएगा तो I am sorry for your comment response. तो यहाँ पे देखिए general E W S B C one B C two S C S T का कटअप कितना जाएगा पूरी विस्तार से। तो सबसे पहले आपका आंकड़ा मैं खोल लेता हूँ, आपने हमें क्या भेजा है ना, ये पूरा आंकड़ा पहले खोल लेता हूँ मैं। देखिए ये आंकड़ा, देखिए ये आंकड़ा आप लोगों ने भेजा है। ये लगभग देखिए B C one B C two इस प्रकार आंकड़ा जो है समथिंग तीन सौ कैंडिडेट ने भर आ, मतलब दिया है जिसका मार्क्स है, और जो कैंडिडेट नहीं दिए हैं अब क्या कर सकते हैं। कुछ कैंडिडेट कर क्या रहे हैं, मतलब उनको पता ही नहीं है, तो वो क्या कह रहे हैं, ये देखिए वो क्या कह रहे हैं, यहाँ पे भेज दे रहे हैं, मतलब कमेंट में भेज दे रहे हैं, ठीक है, कमेंट में भेज दे रहे हैं, ठीक है, कमेंट में आके वहाँ पे Cut off marks भेज दे रहे हैं। मतलब फॉर्म उनको भरने बोले थे तो फॉर्म नहीं भरा है, वो यहाँ पे दे दे रहा कमेंट में, है ना। तो इसको भी देखा हूँ, एक दो कैंडिडेट ऐसे भी हैं जो मतलब डालना नहीं चाहता अपना मार्क्स, है ना। यहाँ देखिए, है ना, यहाँ यहाँ पे मार्क्स डाल दे रहे हैं, मतलब अपने यूट्यूब पे। तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी मार्क्स आए हैं इसको अब सॉर्ट कर दिया हूँ मैं, एस सी एस टी सभी का एक एक करके बताऊंगा। तो सबसे पहले हम जनरल को लेकर चलेंगे, है ना। तो मैं नीचे चलता हूँ और पूरा एनालिसिस के साथ हम समझेंगे। तो पहले हम जनरल का समझते हैं। देखिए ये जनरल का पूरा सीट है, ये जनरल का मैं साइड करके रखा हूँ, और देखिए यहाँ पे पूरा डेटा के साथ पहले ये डेटा समझाता हूँ क्या है। देखिए मार्क्स क्या क्या आया है। पहले मार्क्स का देखिए इंक्रीमेंट, देखिए जासमीन जो भी है भाई जिसका भी नाम है सत्रह, ये असेंडिंग ऑर्डर से है। अब बढ़ते जाएंगे तो सबसे बढ़ते जाएंगे। देखिए जनरल का सबसे हाईएस्ट मार्क्स जो आया है देख सकते हैं यहाँ पे नाइन्टी टू, लेकिन ये गलत नहीं लग रहा है, मतलब ये थोड़ा सा देखिए दोनों एक ही स्टूडेंट है, दो बार से, आ, सेंड कर दिया है, तो इतना हम नहीं मान सकते हैं कि नाइन्टी टू करके दिया है तो ये तो नहीं होगा, ये होगा एटी नाइन। तो ये कैंडिडेट जो है ईसा रहमान, ये एटी नाइन शायद ऑप्शन की है, और पंकज तुरी जो है सेवेंटी नाइन। देख सकते हैं यहाँ पर मार्क्स जो सबसे हाईएस्ट। अभी मैं जनरल का बात कर रहा हूँ, अभी बाकी सभी को बात करूँगा, है ना। वीडियो में पेशेंस बना के थोड़ा समझिए।
यहाँ पे जनरल का देखिए कितना कटअप गया, देखिए बहत्तर, किसी का बहत्तर है, ऐसे वो और सारे भी कैंडिडेट है। अभी तो पचास साठ कैंडिडेट जो जनरल वाले हमको भेजे हैं, है ना। तो इस आधार पे इस साल जैसे पेपर थोड़ा सा जो है थोड़ा सा अलग तरह का पेपर देखने को मिला है और इस वजह से जो है थोड़ा सा टफ लेवल माना जा सकता है। सभी का मार्क्स जो है कम आ रहा है, ठीक है ना। कोई कोई तो 100 नंबर भेज दे रहा है जो कि फॉल्स है, ये सेटिंग होगा तभी जाके 100 नंबर कोई ला सकता है, ऐसा कोई है ही नहीं जो 100 नंबर पूरा पूरा ला सकता है, है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरी तरह से जो जनरल का यहाँ पे 92 यहाँ बहत्तर तक देखने को मिल रहा है, यानी 50-60 है ना तक जो है देखने को मिल रहा है, मतलब स्टूडेंट्स का। तो इस आधार पे देखिए सबसे पहले अगर यहाँ पे 50-60 कैंडिडेट्स हैं तो कितना यहाँ पे जो कॉलेजेस का है, जैसे कि मैं कॉलेजेस का एक वीडियो बनाया था लिस्ट ऑफ कॉलेज, जहाँ से आप कॉलेजेस देख सकते हैं, है ना। तो देखिए आपको पता है प्योर गवर्नमेंट में टोटल जो है साठ चार सौ सीट है और सेमी गवर्नमेंट तेईस सौ सीट है, एक सौ ज़्यादा है जो कोल्हान में एक सौ ज़्यादा है इसीलिए, नहीं तो हर में एक एक सौ करके होता है। और प्राइवेट कॉलेज में दस हज़ार छः सौ, कुल मिला के जो टोटल होता है तेरह हज़ार तीन सौ सीट्स होते हैं। तो हम अभी जनरल का बात कर रहे हैं, इसलिए जनरल का कटअप डिस्कस करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो है जनरल का सीट कितना है, देखिए प्योर गवर्नमेंट अगर बात करूँ तो 160, सोच रहे हैं कितना कटअप हाई भागेगा, 160 सीट ओनली है गवर्नमेंट में, वो भी फीमेल्स को और मेल्स को छोड़ के, यहाँ पे दोनों को ही लेके चल रहा हूँ, फीमेल्स और मेल दोनों को ही, ठीक है। अब देखिए 160 सीट है, जनरल स्टूडेंट है वो हो अगर आप, तो यहाँ पे 160 सीट है। अब आपको रैंक क्या लाना पड़ेगा, कितना आपका कटअप है वो लास्ट में बताएंगे। यहाँ तक आप जान लिए कितना सीट है। देखिए उस प्रकार सेमी गवर्नमेंट में देखिए जनरल वालों के नाइन्टी नौ सौ बीस सीट है, ठीक है। उस प्रकार प्राइवेट में बात करूँ तो बयालीस सौ चालीस सीट है, यानी ये सब सीट भरने वाला है, ठीक है। इसलिए कटअप कितना जाएगा अभी बने रहिए। अभी इतना दूर बता दिया कि कितना मार्क्स देखिए यहाँ पे स्टूडेंट का मार्क्स देखिए, ये शेयर किया है स्टूडेंट कितना क्या जा रहा है, ये पीडीएफ Telegram पे दे दूंगा, आप लोग देख के खुद से भी एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अभी हमने बात किया जनरल का। अभी फ़िलहाल बात करते हैं यहाँ पे आ, फिर किसका बात करेंगे, चलिए ईडब्ल्यूएस का। लास्ट में कटअप बता दूंगा, ठीक है, लास्ट में सभी को कि प्राइवेट का कितना जाएगा, गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट कितना जाएगा और प्योर गवर्नमेंट कितना जाएगा। अब देखिए यहाँ पे यही कैंडिडेट कुछ हैं जो हमको मार्क्स भेजे हैं, जो बासठ तक देखने को मिला है। जैसे देख सकते हैं ये कैंडिडेट जो कुछ है यहाँ पे इन कैंडिडेट का ही मार्क्स देखने मिला, बासठ तक देखने को मिला है, ठीक है ना। और हो सकता है ईडब्ल्यूएस है, बहुत लोगों के पास जनरल है लेकिन ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं बना हुआ है, इसीलिए इसका कटऑफ थोड़ा सा और कम जाएगा, है ना। तो यहाँ पे देखिए ईडब्ल्यूएस का सीट अब देखते हैं हम लोग कि ईडब्ल्यूएस का सीट कितना है। मार्क्स देख लिए स्टूडेंट्स का, और यहाँ पे सीट देखिए ईडब्ल्यूएस का सीट देखिए कितना है, टोटल तेरह सौ तीस सीट है। उसमें से प्योर गवर्नमेंट का बात करूँ तो चालीस सीट है, है ना। तो इसके बाद देखिए सेमी गवर्नमेंट का बात करें तो दो सौ तीस सीट है, दस परसेंट हो रहा तो दो सौ तीस सीट। और आप देखिए प्राइवेट कॉलेज में एक हज़ार साठ सीट है ई डब्ल्यू एस वालों के लिए, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस और जनरल वाले को बता दिया, ठीक है ना। अब कटअप कितना जाएगा मार्क्स का आधार में लास्ट में बताऊंगा, नीचे बताऊंगा, ठीक है। पहले ये, ये आप लोग जान लिए, ठीक है।
अब हम देखते हैं किसका आएगा, हाँ बी सी वन का देखते हैं। देखिए बी सी वन में थोड़ा सा ज़्यादा कैंडिडेट हमको भेजे हैं, है ना। देखिए दो पेज बी सी वन का आ जा रहा है, तो मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ लोएस्ट मार्क्स से कोई एक दो मार्क लाया है वो भी है, और नीचे जाएंगे तो देखिए हाईएस्ट मार्क आप धीरे धीरे देखिए हम दिखा दे रहे हैं। और आप भी ये पीडीएफ हमारे Telegram पे मिल जाएगा आपको, है ना। यहाँ देखिए इकसठ तक गया है बी सी वन का, देख सकते हैं। ये थोड़ा सा दो फेक आ गया है, है ना। ये दो कैंडिडेट क्योंकि ये सौ भेज दिया है, सौ तो बहुत गलत होगा, ये गलत नंबर डाल दिया है, इसीलिए ये कट, ये कट। यहाँ तक देखिए सेवेंटी फोर तक अभी तक हाईएस्ट यहाँ देखने को मिल रहा है। और हालांकि सिक्सटी टू सेवेंटी के बीच ही देखने को मिल रहा है, सिक्सटी टू सेवेंटी के बीच जो है हाईएस्ट मार्क्स देखने को मिल रहा है। अब हम बी सी वन का कॉलेजेस की लिस्ट देखते हैं कि कितना उनका सीट है बी सी वन का, है ना। किधर गया बी सी वन? देखिए बी सी वन का रिजर्वेशन है आठ परसेंट, बी सी टू का नहीं बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अब देखिए प्योर गवर्नमेंट का बात करूं तो देखिए यहाँ पे बत्तीस, टोटल बत्तीस सीट है बी सी वन का। उस पर अगर सेमी गवर्नमेंट का अगर बात करूं तो देखिए एक सौ चौरासी सीट है। और अगर हम प्राइवेट का बात करूं तो आठ सौ अड़तालीस, मतलब आप अगर कैटेगरी रैंक वाइज ले रहे हैं तो ठीक है ना, तो इतना आप लोगों का सीट्स है। आप देख सकते हैं कि बत्तीस सीट है प्योर गवर्नमेंट में, तो कट ऑफ कितना भागने वाला है, है ना। और एक सौ बिरासी, एक सौ चौरासी सीट है, इसलिए कितना ये जो भागने वाला है, ठीक है। तो ये रहा बी सी वन का। अब बी सी टू का नीचे देखते हैं कितना कैंडिडेट्स है। इधर है बी सी टू, हाँ चलिए, हाँ ये बी सी टू रहा, ठीक है। देखिए बी सी टू दस नंबर है, ऊपर जाएंगे नीचे जाएंगे जाएंगे बी सी टू। देखिए दो कैंडिडेट जो लक्ष्मी कुमारी है, ये जो है एक सौ एक सौ डाल दिया है, जो बिल्कुल गलत है। एक सौ नंबर तो ऐसा कोई लाता नहीं है, फेक में डाल दिया होगा। देखिए अड़सठ, अड़सठ तक कोई ऐसा भी कैंडिडेट दो बार डाल दिया, ठीक है ना। तो अड़सठ नंबर तक मुझे यहाँ पे मैक्सिमम देखने को मिला है, अड़सठ नंबर तक, ठीक है ना। मेरे इधर की उसी आधार पे मैं बनाऊंगा अभी कटअप। अब देखिए बी सी टू का जो है कितना है सीट्स, क्योंकि पता है आपको बी सी टू का जो झारखंड में छः परसेंट का रिजर्वेशन है, तो टोटल प्योर गवर्नमेंट में चौबीस सीट है और एक सौ अड़तीस जो सीट है वो जो है सेमी गवर्नमेंट में है एक सौ अड़तीस सीट, और देखिए छः सौ छत्तीस सीट जो है वो प्राइवेट कॉलेजेस में है। इस प्रकार बी सी टू में है ना। तो जैसे कि मैंने कहा कि सीट बटा हुआ है, तो इस प्रकार आप अपने कैटेगरी के अनुसार जो एडमिशन ले सकते हैं। तो देख सकते हैं ये कितना है। अभी वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कटअप, ठीक है। आप पहले एनालिसिस देखिए। अब जो है एससी और एसटी बाकी रहा ना, तो एससी एसटी का दिखाते हैं, चलिए। अब देखिए इधर है हमारा, हाँ इधर है एससी का। अब एससी में अगर मैं देखूँ तो एससी का देखिए यहाँ पे अस्सी तक एक जानवी वर्मा भी है, वर्मा है लेकिन ये तो जनरल होना चाहिए था, ये गलत डाल दी होंगी, या हो सकता है एससी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पचपन तक हमको हाईएस्ट मार्क्स देखने को मिला है, यानी इन लोगों का थोड़ा सा कम ही जाता है कट ऑफ। अब देखिए यहाँ पे एससी का अगर सीट देखें ना, तो देखिए आप उनको भी दस परसेंट है, तो चालीस सीट जो है प्योर गवर्नमेंट में, और दो सौ तीस सीट जो है प्योर सेमी गवर्नमेंट में, और दस सौ साठ यानी एक हज़ार साठ जो सीट है वो प्राइवेट में अगर लेना चाहें तो। अब एसटी का देखते हैं और उसके बाद कट ऑफ आपको बताते हैं, ठीक है।
ये रहा एसटी का, देखिए एसटी का भी मार्क्स है। ये पीडीएफ आप हमारे Telegram पे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए लास्ट में बता दूंगा, डाउनलोड कर सकते हैं। कॉलेज का पूरा लिस्ट भी आप देख सकते हैं, ठीक है, सब बताऊंगा। देखिए यहाँ तक हमें सेवेंटी सिक्स तक, माने पचपन से साठ तक क्वेश्चन ज़्यादा देखने मिला है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो है इधर देख सकते हैं उनका सीट कितना है, इसका थोड़ा ज़्यादा सीट है। देखिए इनको चौबीस परसेंट एस टी का जो चौबीस परसेंट, इसलिए कट ऑफ भी कम भागने वाला है। अगर प्योर गवर्नमेंट का बात करूँ तो नाइन्टी सिक्स सीट है और पाँच सौ पचपन बावन जो सीट है वो सेमी में है और देख सकते पच्चीस सौ चौवालीस जो सीट है वो प्राइवेट में है, ठीक है। इस प्रकार आपने सभी का देखा, ये पीडीएफ आपको Telegram पे हमारे मिल जाएगा, ट्रिकी मैकेनिकल एग्जाम, ठीक है। और वेबसाइट में जाके टोटल लिस्ट ऑफ कॉलेज देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे कॉलेज का लिस्ट दे के रखा हूँ, वीडियो जो है डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिएगा वो कॉलेज टोटल कितना है, ठीक है। अब देखिए कट ऑफ बात करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हमने ये पूरा देख लिया कि किसका कितना सीट से। अब कट ऑफ जो बना रहा हूँ मैं, वो कट ऑफ किस आधार पे बना रहा हूँ ये देखिए। कट ऑफ मैं तीन प्रकार से बना रहा हूँ। एक प्योर गवर्नमेंट का कट ऑफ कितना जाएगा, सेमी गवर्नमेंट का कट ऑफ कितना जाएगा और प्राइवेट का कट ऑफ कितना जाएगा, ठीक है। ये जॉब है, ये जॉब नहीं है दोस्तों, सॉरी, ये एडमिशन है, इसीलिए कम कट ऑफ वालों को भी उठा लेगा, ठीक है, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज खाली रहेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तीन तरह का कट ऑफ बनाऊंगा, प्योर गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट और प्राइवेट। तो आइए देखते हैं, यहाँ पे आप देख लिए। अब देखिए सबसे पहले एक नंबर देखते हैं। सबसे पहले देखिए क्या है, pure government safe cut off marks. Safe cut off marks क्या है प्योर गवर्नमेंट पाने के लिए, क्योंकि इस बार जो है थोड़ा सा कम देखा गया, क्योंकि मैंने एक वीडियो में प्रेडिक्ट किया था कि कट ऑफ जो थोड़ा सा ज़्यादा जा सकता है प्योर गवर्नमेंट, लेकिन इस बार जो कैंडिडेट का रिव्यू आया है और जो फीडबैक आया है, जो मार्क्स आया है, उस आधार पर कह सकते हैं कि कट ऑफ थोड़ा कम जाएगा, क्योंकि जो है टीचिंग एप्टीट्यूड का थोड़ा सा सभी कह रहे हैं कि थोड़ा सा आ, अलग आउट ऑफ सिलेबस से पूछा गया था, है ना, ऐसा सभी का कहना है और ऐसा सब कह रहे हैं। तो इस आधार पे मैंने जो मार्क्स का एनालिसिस करके देखा और उसी आधार पे मैं ये कटअप बना रहा हूँ प्योर गवर्नमेंट के लिए, उसके बाद सेमी का बनाऊंगा, ठीक है। देखिए जनरल के लिए जो है पैंसठ से सत्तर जो लाए हैं बिल्कुल सेफ है प्योर गवर्नमेंट के लिए, जनरल के लिए। ई डब्ल्यू एस के लिए अगर साठ से पैंसठ नंबर उठा रहे हैं तो आप सेफ इस मतलब आपका होने का बहुत ही चांस है गवर्नमेंट में आपका, ठीक है, प्योर गवर्नमेंट में। अगर बी सी वन हो तो बासठ से पैंसठ का रेंज होना चाहिए, तो आपका सेफ स्कोर है। अगर आप बी सी टू हो तो साठ से आपका तिरसठ होना चाहिए, तो आपका सेफ स्कोर माना जाएगा, है ना। उस प्रकार अगर आप एस सी हो तो पचपन से साठ लाते हो तो प्योर गवर्नमेंट आपका पक्का। उसके बाद एस सी एस टी हो तो अड़तालीस से पचपन, क्योंकि उनका बहुत कम नंबर आ रहा है, ठीक है, तो अगर अड़तालीस से पचपन लाते हो तो बहुत आपका सेफ है, क्योंकि सीट आपका ज़्यादा है, है ना।
ये बात किया हमने प्योर गवर्नमेंट का। अब देखिए नीचे हम लोग बात करते हैं सेमी गवर्नमेंट का कितना जाएगा। देखिए दोस्तों, जनरल का जो कैंडिडेट पचपन से साठ ला रहा है उनका हंड्रेड परसेंट सेफ स्कोर माना जाएगा कि आप जो है पूरी तरह से सिक्योर हो सेमी गवर्नमेंट के लिए। ई डब्ल्यू एस का अगर पचपन पचास से पचपन ला रहे हो तो आप सेमी गवर्नमेंट में आपका एक सीट पक्की है, ठीक है। बी सी वन में अगर बावन से संतावन ला रहे हो तो भी एकदम कंफर्म है कि हो जाने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। बी सी टू में देखिए पचास से पचपन अगर लाते हो तो सेफ हो। और यहाँ पे एस सी का देखो अड़तालीस से तिरपन, क्योंकि इन लोगों का कम जाता है, ठीक है, तो आप सेफ हो। एस टी का देखिए पैंतालीस से पचास नंबर लाए तो बहुत है, ठीक है। अब नीचे प्राइवेट कॉलेजेस का बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं कोई अपना कॉलेज खाली नहीं करवाया, मतलब खाली नहीं जाएगा, सब भरेगा, चाहे वो ओपन राउंड में भी हो तो होगा। तो मैं सभी काउंसलिंग के बात करके, पिछले बार तो पाँच पाँच राउंड काउंसलिंग हुआ था, लास्ट में सीट बच गया था तो ओपन राउंड हो गया था, वहाँ पे पाँच पाँच दो दो नंबर वाले कैंडिडेट का भी हो गया, ठीक है, ऐसा देखने मिले। तो देखिए दोस्तों प्राइवेट कॉलेजेस क्योंकि फुल करना है उनको, और इस बार कटअप तो देख सकते हैं कितना कम जा रहा है, मतलब इस आधार पे जनरल वाले जो पंद्रह नंबर प्लस लाए हैं ना वो भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन प्राइवेट में, ठीक है, ठीक है, प्राइवेट में, ठीक। और जो ई डब्ल्यू एस वो अगर दस नंबर प्लस लाते हैं तो आप सिक्योर हैं, मतलब कोई दिक्कत नहीं, आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे बी सी टू जो है यहाँ पे देख सकते हैं बारह नंबर प्लस लाएगा, अब बी सी टू में बारह नंबर प्लस, एस सी में दस नंबर प्लस और एस टी में दस नंबर प्लस। ये जो है प्राइवेट कॉलेजेस का बात किया मैं, प्राइवेट कॉलेजेस का, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज कोई भी खाली नहीं जाएगा, सब भरेगा। हो सकता है फर्स्ट राउंड में नहीं भरा, सेकंड राउंड में भरेगा, हो सकता है सेकंड में नहीं थर्ड में भरेगा, थर्ड में नहीं फोर्थ में भरेगा, फोर्थ में नहीं तो लास्ट में ओपन राउंड ऑफ काउंसलिंग चलाएगा और फिर भी भरेगा। तो इस आधार पे मैं बोल सकता हूँ कि पंद्रह नंबर प्लस भी स्टूडेंट का हो सकता है इस बार एडमिशन, ठीक है। तो यही पूरा कट ऑफ एनालिसिस था। कैसा लगा मुझे पता नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए और कैसे इस वीडियो को फीडबैक देंगे वो तो आप ही जानते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के बाय बाय। और कोई भी दिक्कत होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिए और कॉलेज का जितने भी लिस्ट है आप लोग देख लीजिए, अपने नज़दीकी कॉलेज को चूज़ कीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा वीडियो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, चलिए बाय बाय।